ठाकुर गए पुलीस स्टेशन के अंतरगत पुलीस को सूचना मिली थी कि एक लट्टी की गोली मार करके हत्या कर दी गई है सुचना मिली थी उसके बाद में जो है DCP और ADCPC के दौरा जो है मौके का मुएना किया गया आप आद में जो विकास श्रिवास्तव हैं उनके द्वारा ये तहरीज दी गई कि उनके बेटे विने श्रिवास्तव को जो है वहाँ पे तीन लड़के जो है उसमें अजय रावत अंकित वर्मा और शमीम इन तुझनों ने मिल करके उसकी हत्या कर दी है गोली मार करके इसी पे जो है हम लोगों ने वहाँ पे फॉरेंस इसी पिस्टल थी उसको रिकवर किया और उसके बाद में उस पिस्टल पर जो फिंगर प्रिंट्स थे उसको फिंगर प्रिंट्स को भी लिया गया उसके अलावा जो है इसमें एडिशनल डिसीपी चेरंजीवी और के साथ में जो है चार्टी में लगाईगी कि इस घटना क अनावरन करें और recreation of scene of crime करके और एक एक चीज का पता करें कि इसमें किस प्रकार से यह घटना कारित हुई है उसी के दोरान में जो है जब इन तीनों को गिरफतार किया गया अजयरावत को, अंकित वर्मा को और शमीम और बाबा से और इनसे टोटल छह लोग थे उस समय रात को इनके द्वारा शराब का सेवन किया गया और उस साथ में ही जुआ जो है वहाँ पे खेल रहे थे तीन पत्ती उसी दोरान में जो है तकरीबन दो बज़े के करीब में खाना मंगवाया गया जो सौरब था सौरब रावत वार से जाकर के खाना लेकर काया फिर इन लोगों ने खाना खाया है और चार वज़े तक जो है इसमें सौरब रावत और एकोर बंटी ये दोनों जो है सोने के लिए चले गए और चार लोग जो थे वो इसमें पीछे रहे गे जिसमें विन्य था, अजरावत था, अंकित था और शमीम था उसी दोरान इन लोगों ने काफी शराब का सेवन करा हुआ था उसी दोरान में विन्य ने जगडा किया इस बात को ले करके कि वह 12,000 के करीब में पैसे हार गया था, उसी को लेकर के उसने लड़ाई करी अंकित के साथ में स्पेसिफिकली क्योंकि उसने गेम बंद करवा दिया था, तो उसको लगा कि अब मैं जीतने वाला हूँ, तब इन्होंने गेम बंद कर दिया, तो मेरे मेरे को हार का कारण अंक किया के नीचे लाइसेंसी डीवॉल्वर थी उस लाइसंसी डीवॉल्वर को जो है अंकित ने और इंधिनोंने मिल करके उसमें से लोग थे सौरब रावत और बंटी वह बाद में जब इन लोगों ने फोन किया तब वो लोग आए उसकी भी CCTV में रिपोर्ट है इसके अंदर जो है ये शस्त्र लैसेंस जो बत्रिस बोर पिस्टल जो थी विकास किशोर और उर्फ आशू की है और इसके अंदर भी हम जो है ल हम जो किवेश हम जो है छूख जो बत्र schwड़ किशोर एट जो है कि यह हम पिर आज।